नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक के खिलाफ राज्यपाल से मिले भाजपा के विधायक। Jharkhand विधानसभा से पारित प्रतियोगी परीक्षाओं में कदाचार रोकने संबंधी विधेयक पर आपत्ति जताते हुए भाजपा ने राज्यपाल से हस्तक्षेप की गुहार लगाई है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में विधायकों के प्रतिनिधिमंडल ने शुक्रवार को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में उल्लेख है कि भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार और कदाचार मुक्त परीक्षा संचालन की प्रबल पक्षधर है। उपयुक्त विधेयक के द्वारा राज्य सरकार Jharkhand लोक सेवा आयोग, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जैसी संस्थाओं में प्रतियोगी युवाओं को आवाज़ को दबाकर मनमानी तरीके से प्रतियोगी परीक्षाओं का संचालन कराना चाहती है। यह आशंका तब और प्रबल हो जाती है जब विगत दिनों जेपीएससी द्वारा आयोजित सातवीं से लेकर दसवीं तक की सिविल सेवा परीक्षा और जेएसएससी द्वारा आयोजित कनीय अभियंता परीक्षा में घोर धांधली उजागर हुई। ज्ञातव्य है कि प्रथम दृष्टया राज्य सरकार ने इस अनियमितता को सिरे से नकारा, परंतु युवाओं अभ्यर्थियों के व्यापक विरोध एवं परीक्षा में हुई धांधली के पर्याप्त सबूत उजागर होने का ही परिणाम हुआ कि राज्य सरकार ने धांधली को स्वीकारा है। जमीन कारोबार के वर्चस्व को लेकर की गई माकपा नेता सुभाष मुंडा की हत्या। राजधानी Ranchi के नगड़ी निवासी और माकपा नेता सुभाष मुंडा की हत्या जमीन कारोबार में वर्चस्व को लेकर की गई। मामले में Ranchi पुलिस ने मुख्य साजिशकर्ता छोटू खलखो सहित तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। हत्याकांड को अंजाम देने के लिए पंद्रह लाख रुपए की सुपारी भी तय की गई थी। बता दें, सुभाष मुंडा की हत्या के लिए अपराधियों को पंद्रह लाख रुपए की सुपारी दी गई थी। साजिशकर्ता ने रकम के साथ अपराधियों को सुभाष की हत्या करने के बाद नगड़ी में ही दस कट्टा की एक जमीन देने का भी वादा किया था। इस वारदात की पूरी साजिश रचने वाले छोटू खलखो ने ही अपराधियों को सुपारी दी थी। Ranchi पुलिस की जांच में इस बात का खुलासा हुआ है। पुलिस ने साजिशकर्ता छोटू समेत तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार आरोपियों में छोटू के अलावा अभिजीत पांडी और विनोद शामिल हैं। Jharkhand में भी जातीय जनगणना की मांग हुई तेज। बिहार की तर्ज पर Jharkhand में भी जातीय जनगणना की मांग तेज हो गई है। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के अंतिम दिन कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव के द्वारा उठाए गए सवाल का जवाब देते हुए सरकार द्वारा इस पर सहमति जताई गई। बता दें, संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सदन में बताया है कि बिहार सरकार की मांग पर वहां की हाई कोर्ट ने भी मुहर लगा दी है। जातीय जनगणना के पक्ष में Jharkhand सरकार भी है, इस पर चर्चा कर जल्द ही फैसला लिया जाएगा। वहीं कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव ने जानकारी देते हुए कहा है कि सबको यह जानने का अधिकार है कि सरकार में हमारी कितनी भागीदारी है, समाज में हमारी क्या वस्तु स्थिति है, इसलिए आवश्यक है। सरकार द्वारा कहा गया है कि यह प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा जाएगा। अगर केंद्र सरकार स्वीकार नहीं करती है तो राज्य सरकार बिहार की तर्ज पर जातीय जनगणना कराने पर सरकार विचार करेगी।
कुर्मी को आदिवासी में शामिल करने की मांग। Jharkhand में कुर्मी कुर्मी जाति के लोगों को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग लगातार तेज होती जा रही है। भारतीय जनता पार्टी के विधायक जयप्रकाश भाई पटेल इसके लिए कई बार अपनी आवाज़ बुलंद कर चुके हैं। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के पांचवें दिन इस मुद्दे पर आजसू विधायक लंबोदर महतो धरना पर बैठ गए। विधायक लंबोदर महतो ने कहा है कि उन्नीस सौ इकतीस से लेकर बत्तीस तक राज्य का कुर्मी समुदाय अनुसूचित जनजाति में ही शामिल थे, लेकिन बाद में कुर्मी को ओबीसी बना दिया गया। आजसू विधायक द्वारा कुर्मी को आदिवासी घोषित करने की मांग पर कांग्रेस की विधायक शिल्पी नेहा तिर्की फूट पड़ी। वहीं श्रम मंत्री ने तंज भरे लहजे में कहा है कि वह लंबोदर महतो के मांग का समर्थन करते हैं, सभी को जनजातीय घोषित कर देना चाहिए। जेल में ही रहेंगे गेंदा सिंह समेत आठ कुख्यात। रांची डीसी ने कुख्यात गैंगस्टर गेंदा सिंह सहित शहर के आधा दर्जन से अधिक अपराधियों पर सीसीए लगाने का आदेश निर्गत कर दिया है। जिन अपराधियों पर सीसीए लगाने की अनुशंसा की गई है उनमें रशीद अंसारी, शेख अंसारी उर्फ बघेला, रंजीत साव, फरहान अंसारी उर्फ चरकू मैना और अमित कुमार उर्फ सोनू शामिल हैं। सभी पर सीसीए के तहत कार्रवाई करते हुए निर्देश भी जारी कर दिया गया है कि किसी भी हाल में उन्हें जेल से बाहर नहीं निकालने दिया जाए। सभी अपराधियों पर हत्या, रंगदारी, जमीन कारोबारी और बिल्डरों के द्वारा रंगदारी नहीं देने पर हत्या या उन पर जानलेवा हमला कराने का आरोप है। विश्व आदिवासी दिवस पर दो दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन। 9 अगस्त को आयोजित होने वाले विश्व आदिवासी दिवस को लेकर राज्य सरकार की तरफ से तैयारियां जोरों से चल रही है। Ranchi के जेल चौक स्थित भगवान बिरसा मुंडा उद्यान संग्रहालय में तैयारियां को लेकर अधिकारी लगातार जायजा ले रहे हैं। इसी के मद्देनजर गुरुवार को कार्यक्रम की तैयारी का जायजा कल्याण विभाग के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने लिया। बता दें, प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने Jharkhand आदिवासी महोत्सव की तैयारी को लेकर पूरे कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया। वहीं मुख्य कार्यक्रम स्थल, प्रदर्शनी, food court, seminar, parking, VIP lunch की तैयारी को देखने के बाद प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने संतुष्टि जाहिर की है। Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र का आखिरी दिन। Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र का आज छठा और आखिरी दिन है। इस दिन भी विधानसभा के बाहर विधायकों को अपनी अपनी मांगों के साथ प्रदर्शन करते हुए देखा गया। पूर्व विधायक शिवपूजन मेहता व विधायक लंबोदर महतो भी अपनी मांगों को लेकर गेट पर बैठे। इसके बाद विधानसभा की कार्रवाई शुरू हुई। प्रश्नकाल में एक दो प्रश्न पर चर्चा के साथ ही विपक्ष का प्रदर्शन शुरू हुआ। विधायक आसन के पास पहुंचे, नारेबाजी की। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने भाजपा विधायकों को सीट पर लौटने की नसीहत देते हुए कहा है कि वे आसन के धैर्य और विवेक की परीक्षा न ले। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि इनके नेता ही नहीं हैं, ये नेता चुनकर सदन में अनुशासन में ले। इसी हंगामे के बीच सदन की कार्यवाही बारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। वहीं स्थगन के बाद कार्यवाही फिर से शुरू हुई है।
टीवी चैनल पर बाइट देने वाले आरोपी ने किया सरेंडर। Jharkhand के मुख्यमंत्री, विधानसभा अध्यक्ष, मंत्रियों एवं महिलाओं के विरुद्ध अमर्यादित भाषा का प्रयोग करते हुए भौकाल टीवी न्यूज चैनल पर बाइट देने का आरोपी रामगढ़ जिले के रामगढ़ थाना अंतर्गत मुराम कला निवासी अशोक नायक पिता स्वर्गीय गोपाल नायक ने गिरफ्तारी के डर से गुरुवार की शाम गढ़वा व्यवहार न्यायालय में एडीजे वन के कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। उनके सरेंडर किए जाने की सूचना के बाद रंका थाना पुलिस ने शुक्रवार को न्यायालय से 24 घंटे का रिमांड पर लेकर पूछताछ कर रही है। पूछताछ के दौरान पुलिस द्वारा मीडिया कर्मियों को थाना से रखा गया है। इससे पूर्व रंका पुलिस ने यूट्यूब एवं फेसबुक पर विवादित वीडियो अपलोड कर प्रसारित करने के आरोप में गढ़वा थाना क्षेत्र के दरमी गांव निवासी टीपू सुल्तान खान उर्फ समर पिता जसमुद्दीन शेख को गिरफ्तार कर मंगलवार को ही जेल भेज दी चुकी है। पारसनाथ की तलहटी मधुबन में भाजपा का प्रशिक्षण शिविर। पारसनाथ पर्वत दुनिया का सबसे बड़ा जैन तीर्थस्थल है। पारसनाथ की तलहटी मधुबन से एक बार फिर मंथन कर भाजपा कमल को और ताकत देगी। जब जब चुनावी तैयारी की बात होती है, भाजपा यही विमर्श कर लक्ष्य साधने की रणनीति बनाती है। बता दें 2024 के लोकसभा एवं Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा यहां फिर प्रशिक्षण शिविर लगा रही है। इस बार राज्य भर के भाजपा समर्थित जिला परिषद सदस्यों को यहां 5 और 6 अगस्त को प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसमें राज्य भर के भाजपा विचारधारा वाले 200 जिला परिषद सदस्य शामिल रहेंगे। विश्व आदिवासी दिवस पर लगेंगे बहत्तर स्लॉट। विश्व आदिवासी दिवस पर Jharkhand में 9 व 10 अगस्त को Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 का आयोजन किया जा रहा है। ये राष्ट्रीय स्तर का कार्यक्रम आयोजन किया जा रहा है। हेमंत सोरेन की सरकार द्वारा इसके भव्य आयोजन की तैयारी की जा रही है। बता दें, Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 में Jharkhand की जनजातीय कला संस्कृति का अद्भुत अनूठा समागम देखने को मिलेगा। Ranchi के जेल चौक स्थित भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह संग्रहालय में आयोजित किए जा रहे दो दिवसीय राष्ट्रीय स्तरीय कार्यक्रम में लगभग बहत्तर स्टॉल की प्रदर्शनी लगाई जाएगी। इनमें जनजातीय समूह के भी स्टॉल होंगे। सुल्तानगंज देवघर कांवरिया कॉरिडोर का काम कराए शुरू, निशिकांत दुबे। लोकसभा में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने धारा 377 के तहत पर्यटन विकास से संबंधित कई मांगों को सदन के माध्यम से सरकार के समक्ष रखा। सांसद ने कहा कि पीएम ने वर्ष 2015 में कांवड़ यात्रा में बेहद सुविधा उपलब्ध कराने व धार्मिक स्थलों के समग्र विकास के लिए सुल्तानगंज से देवघर तक कॉरिडोर पैकेज की घोषणा की थी। उन्होंने कहा कि धारा 377 के तहत सभी अधूरी पड़ी परियोजनाओं को पूरा किया जाए ताकि पिछड़े क्षेत्र का विकास हो सके। सांसद ने कहा है कि देवघर एक महत्वपूर्ण धार्मिक केंद्र है और यहाँ बारह ज्योतिर्लिंग में से एक ज्योतिर्लिंग व शक्तिपीठ है।
Jharkhand को बकाया राशि देने पर सहमत, केंद्र से मिले 2500 करोड़। Jharkhand विधानसभा में प्रश्नकाल के दौरान वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने विधायक प्रदीप यादव के सवाल का जवाब देते हुए जानकारी दिया है कि राज्य का बकाया राशि का भुगतान करने के लिए केंद्र सरकार सहमत हो गई है। अब तक 2500 करोड़ रुपए मिले भी हैं। अब यह मान लेना चाहिए कि केंद्र सरकार राज्य को बकाया भुगतान करेगी। इनके पास भी धन सीमित है। जय सिंह राजा को भुगतान होता रहेगा। ये सही है कि केंद्र के पास बकाया की वजह से राज्य की सामाजिक आर्थिक विकास प्रभावित है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और मुख्य सचिव ने भी केंद्र के समक्ष बकाया राशि की प्राप्ति के लिए आग्रह किया, जिस पर सहमति बन गई है। प्रदीप यादव ने सवाल पूछा था कि क्या केंद्र के पास पैंतीस हजार करोड़ रुपए बकाया है और अगर ऐसा है तो प्राप्ति के लिए क्या प्रयास हो रहे हैं। धन्यवाद।